उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से एक हृदय विदारक घटना सामने आई है। जो भी इस घटना का गवाह बना उसकी आंखें भर आईं। सब कुछ सही और उन्नत प्रदेश का दावा करने वाले यूपी के मुख्यमंत्री को यह वीडियो जरूर देखना चाहिए। यह वीडियो आत्मा को झकझोर देने वाला है। बता दें कि प्रयागराज के झूंसी में महिला की बीमारी से मौत के बाद पिता और पति उसके शव को बांस में लटकाकर अंतिम संस्कार के लिए ले जा रहे थे। उनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वे शव को किसी वाहन द्वारा ले जा सके। जिस रास्ते से वे गुजर रहे थे उधर लोग उन्हें आश्चर्य भरी नजरों से देख रहे थे। रास्ते से गुजर रहे कुछ राहगीरों का दिल पसीजा। उन्होंने रोककर उनसे जानकारी ली और कुछ पैसे से मदद की। साथ ही ई रिक्शा से पार्थिव शरीर को गंगा घाट तक भेजने की व्यवस्था कराई। मौके पर झूंसी पुलिस भी पहुंच गई। इस बीच किसी ने उनका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जो तेजी से वायरल हो गया। करीब 30 सेकंड के वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि दो लोग एक डंडे पर कपड़ा बांधकर उसमें शव रखकर ले जा रहे हैं। इसी बीच उन पर कुछ लोगों की नजर पड़ती है। पूछने पर वे अपना दर्द बयां करते हैं। इस पर कुछ लोग उनकी मदद के लिए आगे भी आते हैं। वाराणसी के रहने वाले बनवासी समाज के दो लोग बांस से महिला के शव को लटकाकर दारागंज गंगा घाट ले जा रहे थे, जिसमें एक महिला के पति और दूसरे पिता थे। महिला के पति पत्तल बेचकर जीवन यापन करते हैं। बीमारी से महिला की मौत के बाद इनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वाहन से शव को ले जा सके। महिला के पति नखड़ू ने बताया कि पत्नी कई दिनों से बीमार थी, जिसकी मृत्यु शुक्रवार को हो गई। पैसे की व्यवस्था नहीं होने से मजबूरी में बांस से बांधकर दारागंज पुल के नीचे बसे रिश्तेदारों के पास ले जाकर अंतिम संस्कार करना चाहते थे। 26 वर्षीय मृतका अनीता के पिता मैनेजर ने बताया कि पैसा नहीं होने के कारण मजबूरी में पैदल बांस से बांधकर ले जाना पड़ रहा था। वहीं उनकी दयनीय स्थिति को देखते हुए लोगों ने तत्काल 500-500 रुपए की मदद की। इस दौरान लोगों की भीड़ जुट गई। सभी ने कुछ न कुछ मदद की। सूचना पाकर पहुंची झूंसी पुलिस ने जानकारी हासिल की। झूंसी थाने के इंस्पेक्टर नवीन सिंह ने ई रिक्शा से पार्थिव शरीर को दारागंज घाट भेजवाने की व्यवस्था करवाई।